भोजपुरिया गायकों के लिए नवरात्रि कितनी स्पेशल होती है, ये तो कोई मनोज तिवारी, पवन सिंह, खेसारी लाल यादव और दिनेश लाल यादव निरहुआ से पूछे। लेकिन इस बार की नवरात्रि किसके लिए इतनी स्पेशल है, ये तो भाई कोई समर सिंह से पूछे। जी हाँ, समर सिंह एक ऐसा नाम जो भोजपुरी इंडस्ट्री में धीरे धीरे ही सही लेकिन अपना वो मुकाम बनाते जा रहे हैं जो कि शायद आने वाले वक्त में दिनेश लाल यादव निरहुआ के रूप में नज़र आए। वो इसलिए क्योंकि दिनेश लाल यादव निरहुआ भी धोबी गीत गाकर ही भोजपुरी इंडस्ट्री में अपना एक बड़ा मुकाम बनाए थे और समर सिंह भी उन्हीं की राह पर हैं। खैर, हम बात कर रहे हैं समर सिंह की। समर सिंह की इसलिए क्योंकि इस साल नवरात्रि में सबसे ज़्यादा गाने अगर किसी के सुने गए हैं तो वो कोई और नहीं समर सिंह हैं। जी हाँ, हम फिर से रिपीट करते हैं कि नवरात्रि में इस साल सबसे ज़्यादा गाने समर सिंह के सुने गए हैं। व्यूज़ वाइज अगर बात करें तो समर सिंह पवन,खेसारी, निरहुआ सभी से आगे हैं। अक्षरा सिंह, काजल राघवानी की तो बात ही छोड़ दीजिए। समर सिंह के एक एक गाने को फाइव फाइव मिलियंस व्यूज़ मिले हैं। हाँ, ये बात और है कि उन गानों को एक दिन में नहीं बल्कि एक हफ्ते की व्यूज़ की बात हो रही है, कभी पाँच दिन के व्यूज़ की बात हो रही है, लेकिन इस बार समर सिंह का डंका बज रहा है। खेसारी लाल यादव और पवन सिंह के गानों को भी अच्छा खासा सुना गया है, लेकिन अगर आंकड़ों की बात करें तो समर सिंह इन सब पे भारी है। वैसे समर सिंह तब से ज़्यादा लाइमलाइट में आए थे जब से उनका थेसर वाला गाना ज़्यादा लोगों ने सुना था और उसी को बरकरार रखते हुए समर सिंह ने आगे भी अपनी गायकी को उसी तरह रखा है। तो अब इस बार अगर कहीं भी नवरात्रि के गाने आप सबसे ज़्यादा बजते हुए देखेंगे तो वो किसी और के नहीं समर सिंह के होंगे। ऐसे ही चटपटी और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।